तो आज संडे है, आज अपने को अपने घर की चेकिंग करनी है। मैंने अभी अभी 10 बजे अपने पूरे घर की चेकिंग की है कि कहीं डेंगू का मच्छर, चिकनगुनिया का मच्छर तो नहीं पल रहा। अभी आप लोगों ने देखा कि मैं अपने पूरे घर में जा जा के देखा, मैंने गमले चेक किए, मैंने पूरा कमरे चेक किए और हर जगह चेक की कि कहीं मच्छर ना पल रहा हो। और जहाँ जहाँ पानी, साफ़ पानी था, उसको आपने देखा कि मैंने उसको उंडेल दिया, क्योंकि साफ़ पानी में डेंगू का मच्छर पलता है। आ, कल मैंने अपने इंस्टाग्राम पे एक सर्वे कराया था लोगों से और मैंने पूछा था कि क्या आपको पता है कि डेंगू का मच्छर साफ़ पानी में पलता है? आपको जान के ताज्जुब होगा, 35 परसेंट लोगों ने कहा कि डेंगू का मच्छर गंदे पानी में पलता है। तो इसका मतलब हम लोगों की काफ़ी जानकारी भी अभी डेंगू के बारे में वो नहीं है, ठीक नहीं है। मैं आप सबकी जानकारी के लिए बता दूं कि डेंगू का मच्छर साफ पानी में पलता है, गंदे पानी में नहीं पलता। और अक्सर अपने घरों में पलता है, क्योंकि घरों में ही साफ पानी होता है, सड़क के ऊपर तो साफ पानी नहीं होता, घरों में पलता है। सो आप लिए भी मैं उम्मीद करता हूं कि आज 10 बजे अपने अपने घर की चेकिंग की होगी, नहीं की तो प्लीज़ प्लीज़ कर लीजिए अपने अपने घर की चेकिंग। और दूसरी चीज़ ये भी जान लीजिए कि डेंगू का मच्छर 200 मीटर से ज़्यादा उड़ नहीं सकता। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ या तो वो मच्छर आप ही के घर में पैदा हुआ है या पड़ोसी, दो तीन पड़ोसियों के घर में पैदा हुआ है। तो हम ही जिम्मेदार होंगे अगर डेंगू का मच्छर हमें काटेगा ना। तो अपने घर की भी चेकिंग करनी है और पड़ोसियों के भी घर जाके पूछना है कि उन्होंने अपनी चेकिंग कर ली क्या। हम लोगों ने सबने मिलके, सभी दिल्ली वासियों ने मिलके पिछले चार साल में डेंगू को काफ़ी हद तक कम किया दिल्ली में। 2015 में पंद्रह हजार से ज़्यादा केसेस थे डेंगू के। 2015 में 60 लोगों की मौत हो गई थी डेंगू से। अब 2018 में पिछले साल केवल दो हजार सात सौ अट्ठानवे, तीन हजार से भी कम केस रह गए डेंगू के। 80 परसेंट डेंगू को कम कर दिया और केवल चार मौत हुई पिछले साल। तो इस साल अपने को इसको और भी कम करना है। अगर इस साल ढीले पड़ गए ना तो ये और बढ़ जाएगा। इसको बढ़ने तो बिल्कुल नहीं देना, इसको और कम करना है, डेंगू को और कम करना है और कोशिश करनी है कि एक भी डेथ नहीं होनी चाहिए डेंगू से। मैं भी अपना वीडियो और सेल्फी सोशल मीडिया पे डाल रहा हूं, आप लोग भी ज़रूर डालना, क्योंकि इससे लोगों को इंस्पिरेशन मिलता है, लोग इंस्पायर होते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग डालेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस अभियान से जुड़ेंगे। हम सबको मिलके इस अभियान को सफल बनाना है।